यूपी विधान समाच चुनाओं के बाद से ही भतीजे अखलेश यादव के खिलाब बगावत का जंडा लिये घूम रहे प्रगतिशी समाजवादी पार्टी के प्रमुक शिवपाल यादव को जिस उचित समय का इंतिजार था वो बहत करीब आ गया है आज शिपाल यादव ने लखनव में प्रेस कॉंफरेंस बुलाई हैं बताये जा रहा है कि प्रसपा प्रमुक इस दोरान भतीजे अखिलेश के खिलाफ नई जंग का एलान करने वाले हैं जिन पर वो अपमायनित करने का आरोप लगा रहे हैं काफी दिनों से अटकले हैं कि शिपाल यादव भाजपा का दामन थाम सकते हैं हालाकि उनकी तरह सपा से नराज चल रहे आजम खान से मुलाकात के बाद से ये भी चर्चा है कि वो दिगज मुस्लिम नेता के साथ मिलकर कोई नया मोर्चा बना सकते हैं पिछलेग उस दिनों में जिस तरह से उन्होंने योगी सरकार को निशाने पर लिया उससे वो काफी अद्तक साफ हो गया है कि वो बीजेपी में शामिल नहीं होने जा रहे हैं लेकिन अखिलेश यादव का साथ जरूर छोड़ देंगे इस प्रेस कॉंफरेंस से पहले शीपाल यादव ने ईद के मोके पर एक ट्वीट भी किया था जिसे देखकर अंदाज लगाए जा सकता है कि अखिलेश यादव का तो वो साथ छोड़ नहीं वाले हैं उन्होंने ट्वीट कर लिखा था अपने सम्मान के नियुंत्यम बिंदु बजा कर मैंने उसे संतुष्ट करने का प्रयास किया इसके बावजूद भी अगर नाराज हूँ तो किस तर तक उसने हिर्दे को चोट दी होगी हमने उसे चलना सिखाया और वो हमें रोंते चला गया एक बार पुनाय पुनर गठन आत्म शास और सबके सयोग की अपरितम शक्ती से ईद की मुबारक बात शिवपाल यादव की स्ट्रीट से अंदाद लगाए जा सकता है कि उनका इशारा साफ तोर पर अखिलेश यादव की तरफ ही है बदा देगी मुलायम सिंग यादव की विरासत को लेकर अखिलेश और शिवपाल के बीज 2017 विधान सबा चुनाओ से पहले ही फूट पड़ गई थी उन्होंने सपा को छोड़ कर अपनी नई पार्टी बना लेकिन 2022 के विधान सुबा चुनाओ में बड़े भाई मुलायम सिंग यादव की कहने पर वो भतीजय खिलेश का साथ देने को तयार हो गई हलाकि इस बार भी उन्हें निराशा ही हाथ लेग और गटबंदन के बदले महज एक ही सीट दी गई उन्हें सपा के सिंबल पर ही जस्वन्त नगर से लड़ाया गया इसके बाद सपा गटबंदन में सक्रिय भुमिकाय नेता परतिपक्ष बनाए जाने की मांग भी ठुकरा दी गई इससे आहर शुपाल यादव ने बागी रुख अपना लिया है किसी भी कारेकरम में शुपाल यादव जाते हैं तो उनके रोक साफ हो जाते हैं वो इसी तरह के संकेत देते नजर आते हैं कि वो खिलेश श्यादव को इस बाद सबक सिखा कर रहेंगे तो यह एक गयल क्यों में दाड़ना ब्यान है दाड़ना नी का ब्यान है यह अब वैसे तो मैं समाजवादी पाटी कैयों से ग्यारह जो विधायक जीते होने से हैं अब पता नहीं उन्हें अगर यह वाजपा मैं बेजना है तो फिर निकाल दे निकाल देना चाहिए उनको और पहले ही मैं तो कह चुका हूँ कि कोई भी बात होगी तो जब भी उचे समाई होगा तो उचे समय से आप लोगों को अफ़गत करा देंगे पिलाल नजरे इस बात पर कि आज लखनाओ में प्रेस कोंफरेंस में शुपाल यादव कौन सा बड़ा एलान करने वाले हैं क्या वो बीजेपी जॉइन करेंगे या फिर अखिलेश यादव का साथ छोड़ मुसलिम नेताओं के साथ मिलकर नया मोर्चा बनाएंगे या अज इस प्रेस कोंफरेंस में पता चल जाएगा तो आप भी अपनी नजरे बनाए रखिए साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रही हेडलाइन्स न्यूज नेटवर्क के साथ